बॉलिवुड में बहुत से स्टार आएं और गए लेकिन कुछ स्टार्स अपने खास अंदाज से हमेशा के लिए फैंस के दिलों में बस गए उनमें से एक स्टार है जैकी श्रॉफ जिन्हें जग्गू दादा भी कहते हैं जग्गू दादा से एक सवाल पूछा गया कि वहाँ अपने हाथ और गर्दन पर हमेशा स्कार्फ क्यों पहनते हैं इसके पीछे की वज़ा बताते हुए जैकी ने कहा बच्पन में मैं हमेशा मा की साड़ी को पकड़े रहता था पता नहीं क्यों ऐसा करने से मुझे शांती मिलती थी उनकी साड़ी पकड़ने से मुझे मुलायम कपड़ों की आदत हो गई शायद यही से मुझे गले में सकार्फ या रुमाल डालने की आदत लगी है उन्होंने कहा कि उन्हें बांधनी प्रिंट बहुत पसंद है जैकी कोई रईस परिवार से नहीं थे बलकि वहां मुंबई की एक चौल में रहते थे किसी ने सोचा भी नहीं था कि एक दिन सिगरेट बेचने वाला लड़का एक दिन बॉलिवुड का जग्गू दादा बन जाएगा जैकी श्रॉफ ने देव आनंद की फिल्म स्वामी दादा से डेब्यू किया था लेकिन इस फिल्म से उन्हें पहचान नहीं मिल पाई थी इसके बाद जैकी श्रॉफ ने हीरो फिल्म में काम किया था और इसी फिल्म ने जैकी को रातों रात सुपरस्टार बना दिया था फिल्म की एक आइकॉनिक धुन थी बानसुरी की धुन जो आज भी लोगों के दिलों में बसी हुई है